नमस्कार, मेरा नाम है दशरथ प्रधान और आप देख रहे हैं CHHOTANAGPUR LIVE। सुबह की पांच बजे की स्पेशल बुलेटिन में स्वागत है। तो चलिए जानते हैं झारखंड की 25 बड़ी खबरों को फटाफट।
तो झारखंड की 25 बड़ी खबरों को जानने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियोस को लाइक शेयर जरूर करें। बात करें दिन की तो आज है 10 जून, दिन है सोमवार, हिंदी तिथि शुक्ल पंचमी, सूर्योदय का समय पांच बजकर ग्यारह मिनट पंद्रह सेकंड, सूर्यास्त का समय छह बजकर छप्पन मिनट अट्ठाईस सेकंड। तो फटाफट दिन के इतिहास पर नजर डाल लेते हैं। भारतीय क्रिकेट के इतिहास के लिए 10 जून के दिन का खास महत्व है। ये वो दिन है जब भारतीय टीम को पहली बार लॉर्ड्स मैदान पर टेस्ट मैच में जीत हासिल हुई थी। देखिए, कपिल देव की अगुवाई में भारतीय टीम ने 10 जून उन्नीस सौ छियासी को इंग्लैंड को 5 विकेट से हराकर इतिहास रचा था। लॉर्ड्स को क्रिकेट का मक्का कहा जाता है और वहां जीत दर्ज करना अपने आप में क्रिकेट के हज के बराबर है। तो चलिए इसी के साथ 25 बड़ी खबरों की ओर बढ़ते हैं। वहीं देखिए, पहली बड़ी खबर गुमला से आ रही है, जहां 10 लाख रुपए का इनामी नक्सली गिरफ्तार हुआ है। गुमला पुलिस ने भाकपा माओवादी के 10 लाख रुपए की इनामी सब जोनल कमांडर शंभू गंजू उर्फ रवि गंजू को गिरफ्तार कर रविवार को जेल भेज दिया है। रवि गंजू का घर चतरा जिला के टंडवा थाना स्थित हुम्बी सरांडू गांव है। पुलिस ने उसे घाघरा थाना के दीरगांव स्थित झलकपाट कारासिली जंगल से गिरफ्तार किया है। बता दें कि उसके ऊपर चतरा, लातेहार, गुमला में एक दर्जन से अधिक मामले दर्ज हैं। वहीं देखिए अगली बड़ी खबर में छिनताई की योजना बना रहा युवक देसी कट्टा के साथ हुआ गिरफ्तार। मामला राजमहल की है, जहां राधानगर थाना क्षेत्र अंतर्गत मारोपुर में छिनताई की योजना बना रहे युवक को गिरफ्तार कर राधानगर पुलिस ने जेल न्यायिक हिरासत में रविवार को भेज दिया है। एसडीपीओ विमलेश कुमार त्रिपाठी ने कहा कि पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली थी कि मारोपुर निवासी सुकुमार मंडल देसी कट्टा रखकर छिनताई की योजना बना रहा है। देसी कट्टा से आसपास के लोगों के बीच भय उत्पन्न करने का भी कार्य किया है। थाना प्रभारी अमित कुमार सोनी के नेतृत्व में गठित टीम ने छापेमारी की, देसी कट्टा को बरामद किया और युवक के खिलाफ राधानगर थाने में कांड संख्या बिरासी बटे चौबीस दर्ज किया गया है। वहीं देखिए अगली बड़ी खबर पाकुड़िया से आ रही है, जहां सड़क पर लाठी डंडा लाकर चंदा मांगने वालों ने ट्रक चालक व खलासी पर किया हमला। पाकुड़िया थाना क्षेत्र के बालको गांव में रविवार की सुबह चंदा वसूली करने वाले ग्रामीणों द्वारा ट्रक चालक पर हमला करने के कारण ट्रक दुर्घटनाग्रस्त हो गया। दुर्घटनाग्रस्त ट्रक के चालक और खलासी को ट्रक से उतारकर ग्रामीणों द्वारा बुरी तरह से पीटा भी किया और मुख्य सड़क को जाम कर दिया गया। सड़क जाम की सूचना पर पाकुड़िया पुलिस मौके पर पहुंची और बुरी तरह से घायल ड्राइवर और खलासी को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पाकुड़िया भेजा, जहां प्राथमिक उपचार के बाद घायलों को बेहतर इलाज के लिए सदर अस्पताल पाकुड़ भेज दिया गया है। तो दोस्तों, बुलेटिन में आगे बढ़ने से पहले यदि आप नागपुरी म्यूजिक पसंद करते हैं तो सर्च कीजिए मधुर महतो म्यूजिक। वाकई में आपको गाने पसंद आएंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वहीं देखिए अगली बड़ी खबर, जहां लातेहार में पुलिस ने नशाखोरी के खिलाफ की बड़ी कार्रवाई, 5 लाख रुपए का अफीम जब्त। लातेहार जिले के चंदवा पुलिस ने पांच दशमलव पांच छह सात किलो अफीम के साथ शनिवार को एक तस्कर को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तस्कर राजकुमार उरांव कोलकेला लावालौंग चतरा का रहने वाला है। बताया जा रहा है कि बरामद अफीम का बाजार मूल्य 5 लाख रुपया है। ये जानकारी लातेहार एसडीपीओ अरविंद कुमार ने रविवार को प्रेस वार्ता में दी है।
वहीं देखिए अगली खबर धनबाद से है, जहां विशेष लोक अदालत में चार करोड़ निन्यानवे लाख पचहत्तर हजार की रिकवरी। मोटरयान दुर्घटना दावा से संबंधित मुकदमों के त्वरित निष्पादन के लिए झारखंड विधिक सेवा प्राधिकार व प्रधान जिला व सत्र न्यायाधीश राम शर्मा के निर्देश पर शनिवार को सिविल कोर्ट धनबाद में विशेष लोक अदालत का आयोजन किया गया। इस बाबत अवर न्यायाधीश राकेश रोशन ने बताया कि प्रधान जिला व सत्र न्यायाधीश के आदेश पर मुकदमों के निपटारे के लिए छह बेंच का गठन किया गया था। कुल छियालीस मुकदमों का निपटारा कर कुल चार करोड़ निन्यानवे लाख पचहत्तर हजार आठ सौ पचहत्तर रुपये की रिकवरी की गई। वहीं देखिए अगली खबर जमशेदपुर से आ रही है, जहां कार में सवार युवकों ने शराब दुकान में की लूटपाट और छह दशमलव एक चार लाख रुपया नकद ले गए अपने साथ। जमशेदपुर के सीतगोड़ा थाना क्षेत्र में शुक्रवार की रात सफेद रंग की कार में सवार चार युवकों ने दो शराब दुकान के गार्ड को बंधक बनाने के बाद दुकान का ताला तोड़कर छह लाख रुपया लूटकर फरार हो गए। बदमाशों ने पहले बारूडी बाजार स्थित विदेशी शराब दुकान के सुरक्षा गार्ड आनंद कुमार को स्प्रे मारकर बेहोश करने के बाद दुकान का ताला तोड़कर तीन दशमलव शून्य एक लाख रुपया नकद निकाल लिए। बारूडी में विदेशी शराब दुकान में वारदात को अंजाम देने के बाद कार सवार बदमाश सिदगोड़ा स्थित कंपोजिट शराब की दुकान पहुंचे। यहाँ मौजूद सुरक्षा गार्ड को पहले स्प्रे मारकर बेहोश किया और फिर दुकान का ताला तोड़कर तीन दशमलव एक तीन लाख रुपया निकालने के बाद बदमाश गार्ड विनोद कुमार का हाथ पैर बांधकर कार में सवार कर लक्ष्मीनगर ले गए। लक्ष्मीनगर ले जाने के बाद बदमाशों ने सुरक्षा गार्ड विनोद कुमार को एक पेड़ से बांध दिया। शनिवार की सुबह जानकारी मिलने पर आबकारी विभाग के अधिकारी और सिदगोड़ा थाना की पुलिस पहुंची। पुलिस ने दोनों दुकान की जांच की। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। वहीं देखिए अगली खबर देवघर से है, जहां नौलखा मंदिर की लौटी रौनक बढ़ गई खूबसूरती। देवघर शहर का प्रसिद्ध नौलखा मंदिर की रौनक वापस लौट आई है। नौलखा मंदिर की दीवारों पर पॉलिश का काम पूरा हो चुका है, जिसके बाद पत्थरों की चमक व खूबसूरती बढ़ गई है। हालांकि दीवारों पर फिनिशिंग वर्क अभी भी बाकी है। मंदिर के पास फवारा भी लगाया गया है। कैंपस में गार्डन का काम भी शुरू कर दिया गया है। नौलखा मंदिर का ड्रेनेज सिस्टम बनेगा। इसके अलावा वाटर फाउंटेन वो लाइट लगाई जाएंगी। नौलखा आने वाले लोगों के बैठने व शौचालय की सुविधा भी होगी। वहीं दुकानों को बाहर नई दुकान बनाकर शिफ्ट किया जाएगा। पिछले छह महीने से नौलखा मंदिर का संवारने का काम चल रहा है। गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे की पहल पर जयपुर के आर्किटेक्ट के द्वारा नौलखा मंदिर का सौंदर्यकरण किया जा रहा है। इसमें करीब तीन करोड़ रुपया खर्च किया जा रहा है। नब्बे वर्ष पहले नौ लाख में निर्मित इस नौलखा मंदिर की खूबसूरती फिर से लोगों को आकर्षित करेगी। वहीं देखिए बोकारो से अजीबोगरीब खबर सामने आई है, जहां जरडी के किसान ने खेत में उगाया सत्रह किलो का शकरकंद। जरडी प्रखंड के बांद्री दक्षिण के किसान श्यामलाल महतो ने अपने खेत में सत्रह किलो का शकरकंद उगाया है। ये विशाल शकरकंद लोगों के बीच कौतूहल का विषय बना हुआ है। लोग इस विशाल शकरकंद को देखने किसान श्यामलाल महतो के घर पहुंच रहे हैं। किसान श्यामलाल महतो ने बताया कि वो कई वर्षों से खेती करते आ रहा है। उन्होंने जनवरी महीने में रोपाई की थी, ऑर्गेनिक विधि से खेती की थी, रासायनिक खाद या कीटनाशक का उपयोग नहीं किया था। उन्होंने बताया कि खेती में उनका बेटा विजय महतो भी सहयोग करता है। इधर विशाल शकरकंद उगाने की सूचना मिलने पर कृषि विभाग की टीम श्यामलाल महतो से खेती से संबंधित जानकारी ले रही है।
वहीं देखिए अगली खबर गुमला से है, जहां प्रशासन की मुस्तैदी से रोकी गई नाबालिग की शादी। गुमला में प्रशासन ने सक्रियता दिखाते हुए नाबालिग लड़के की शादी होने से रोक दी। दरअसल प्रशासन को सूचना मिली कि गांव में एक 16 वर्षीय लड़के की शादी 18 वर्षीय लड़की से हो रही है। प्रशासन ने परिजनों को समझा बुझाकर शादी रुकवा दी। प्रशासन के समझाने के बाद लोग माने और नाबालिग लड़के की शादी रुक गई। वहीं देखिए अगली बड़ी खबर जमशेदपुर कदमा से आ रही है, जहां नशे की हालत में युवक ने मचाया उत्पात, विरोध के बाद बुलेट छोड़कर भागा। जमशेदपुर कदमा थाना अंतर्गत ग्रीन पार्क मरीन ड्राइव में गुरुवार की रात नशे की हालत में एक युवक ने जमकर उत्पात मचाया। युवक की हरकत देख स्थानीय लोग आक्रोशित हो गए। लोगों का गुस्सा बढ़ता देख युवक अपनी बुलेट बाइक छोड़कर फरार हो गया। स्थानीय लोगों का आक्रोश उसकी बुलेट पर फूटा। लोगों ने युवक की बुलेट को क्षतिग्रस्त कर दिया। सूचना मिलने पर कदमा थाना मौके पर पहुंची। पुलिस ने समझा बुझाकर मामला शांत कराया। स्थानीय युवक सूरज कुमार ने बताया कि Kadma green park marine drive में शराब की बिक्री होती है। अक्सर युवक शराब पीने के बाद गाली गलौज और मारपीट करते हैं। वहीं महिला और युवतियों के साथ छेड़खानी भी करते हैं। गुरुवार की रात बुलेट सवार युवक नशे की हालत में धार्मिक स्थल के पास पेशाब कर रहा था। लोगों ने उसे ऐसा करने से मना किया तो युवक गाली गलौज कर मारपीट करने लगा। अगली बड़ी खबर देवघर से आ रही है, जहां साइबर ठगी के चार आरोपी गिरफ्तार हुए हैं। एसपी राकेश रंजन के निर्देश पर साइबर डीएसपी राजा मित्रा के नेतृत्व में साइबर थाने की विशेष टीम ने पाथरौल व कुंडा थाना क्षेत्र में छापेमारी कर चार साइबर आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार साइबर अपराधियों में पथरौल थाना क्षेत्र के मलमल टेढ़ी गांव निवासी सरोज कुमार दास सहित रूपाबांध गांव निवासी कुलदीप दास, कुंडा थाना क्षेत्र के टाड़ी दलमपुर गांव निवासी कन्हैया कुमार दास व राजकिशोर दास शामिल हैं। इन लोगों के पास से पुलिस ने छह मोबाइल व ग्यारह सिम कार्ड जब्त किया है। जांच में इन लोगों के मोबाइल व सिम कार्ड में पूरे भारत में हुए साइबर क्राइम के सत्रह लिंक मिले हैं। साथ ही इन लोगों के पास से साइबर अपराध से संबंधित प्रतिबिंब ऐप में अपलोड तीन फर्जी मोबाइल नंबर भी बरामद हुआ है। जांच में यह स्पष्ट हुआ है कि ये फर्जी बैंक अधिकारी कस्टमर केयर अधिकारी बनकर साइबर अपराध किया करते थे। वहीं देखिए अगली बड़ी खबर भी देवघर से आ रही है, जहां अनुसंधान के लिए गई पुलिस टीम पर जानलेवा हमला, दो आरोपी गिरफ्तार। पाथरौल थाना के नावाड़ी गांव में अनुसंधान के लिए पहुंची पुलिस टीम पर आरोपियों ने हमला कर दिया है। घटना में एक एसआई समेत पुलिस के जवान घायल हो गए। घटना के संबंध में बताया जाता है कि पिछले बुधवार को नावाड़ी की महिला लखी देवी ने अपने गांव के ही पुलिस मंडल व उसके पुत्र श्याम सुंदर मंडल के खिलाफ केवाईसी करने के एवज में ग्यारह हजार पाँच सौ रुपये अवैध रूप से मांगने का आरोप लगाते हुए शिकायत दी थी। पुलिस इस मामले के लिए अनुसंधान के लिए गांव पहुंची थी। इसी क्रम में आरोपियों ने अनुसंधान के लिए गई पथरौल थाना की पुलिस पर जानलेवा हमला कर दिया, वो बंधक बना लिया। वहीं देखिए बात करें अगली बड़ी खबर की तो नशे के सौदागरों के खिलाफ चाईबासा पुलिस की बड़ी कार्रवाई, तीन करोड़ से अधिक का डोडा जब्त। वहीं देखिए ये खबर पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा से है, जहां पुलिस ने नशे के कारोबार पर बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने टोबो थाना क्षेत्र के चाकी नदी किनारे 2100 किलो डोडा बरामद किया है। दरअसल ये डोडा तस्करी करने के लिए जंगल की झाड़ियों में छिपा कर रखा गया था। वहीं बता दें कि इस मामले में पुलिस ने अज्ञात अपराधियों के खिलाफ टोबो थाना में मामला दर्ज किया है।
वही देखिए अगली खबर सिंदरी से है। पांच साल की बच्ची से दुष्कर्म के प्रयास में युवक गिरफ्तार। यदि झारखंड की 25 बड़ी खबरें आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए खबर की ओर बढ़ते हैं। बलियापुर थाना क्षेत्र के सिंदरी आयम टाइप में शुक्रवार की दोपहर पांच साल की एक बच्ची से दुष्कर्म के प्रयास में लोगों ने रोहड़बांध निवासी तपन गोस्वामी को पकड़कर जमकर धुनाई कर दी, उसे बंधक बना लिया। इसके बाद घटना की सूचना बलियापुर पुलिस को दी। पुलिस पहुंची तो लोगों ने उसे पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। परिजन की शिकायत पर मामला दर्ज करने की प्रक्रिया चल रही है। वहीं घटना के संबंध में लोगों ने बताया कि आईएम टाइप में तीन बच्चियां घर के बाहर दोपहर में खेल रही थी। इसी दौरान एक बच्ची गायब हो गई। इसकी सूचना मिलने पर बच्ची की मां उसकी खोजबीन शुरू की तो घर के पीछे झाड़ियों के पास बच्ची से गलत काम करते हुए तपन गोस्वामी को देखा। बच्ची की मां ने शोर मचाया तो आरोपी भागने लगा। स्थानीय लोगों ने उसे खदेड़ कर पकड़ा और धुनाई शुरू कर दी। इसके बाद उसे बंधक बना लिया। पुलिस ने लूट की योजना बनाने के आरोप में दो को किया गिरफ्तार, हथियार बरामद। गिरिडीह के एसपी दीपक कुमार शर्मा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर भरकट्टा ओपी पुलिस ने लूट की घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे दो साथी अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि भरकट्टा ओपी क्षेत्र के बसगना कुमार पिटनी नदी के समीप से दोनों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों की पहचान जमुआ थाना क्षेत्र के द्वार प्रहरी निवासी छोटू अंसारी उर्फ लंगड़ा मियां के रूप में हुई है। वहीं दूसरा अपराधी विकास कुमार साव बरकट्टा ओपी क्षेत्र के द्वार पहरी गाँव का ही रहने वाला है। पुलिस ने दोनों अपराधियों के पास से एक लोडेड देसी कट्टा, एक जिंदा कारतूस, एक बजाज पल्सर बाइक और दो मोबाइल फोन जब्त किया है। वहीं देखिए रामगढ़ के विद्यानगर में दिन दहाड़े बुजुर्ग महिला की हत्या, युवती समेत चार लोग घुसे थे घर में। रामगढ़ के वार्ड नंबर पांच के विद्यानगर में गुरुवार को दिन दहाड़े एक साठ वर्षीय महिला की हत्या कर दी गई। मिली जानकारी के अनुसार मृतक का नाम सुशीला देवी है। वो अपने घर में अकेली थी। उनके पति रिटायर्ड रेलकर्मी है। उनका नाम असरफी प्रसाद है। वो अपने पुत्री के पास खड़गपुर गए हुए थे। घर में देखने से ऐसा लग रहा था कि अपराधियों ने लूटपाट भी की है। सुशीला देवी रसोई घर में मृतक मिली। उनकी पीठ पर धारदार हथियार के घाव मिले हैं। इसके बाद लोगों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने सबको पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है। मामले को लेकर एसडीपीओ परमेश्वर प्रसाद ने कहा कि महिला की हत्या हुई है। हत्या के कारण तथा शामिल लोगों की पहचान की जा रही है। शीघ्र ही पुलिस किसी नतीजे पर पहुंच जाएगी। उन्होंने बताया कि आसपास के घरों में लगे सीसीटीवी के फुटेज की भी जांच की जा रही है। एसी से निकलकर सीधे धूप में जाने से बढ़ सकता है ब्रेन स्ट्रोक का खतरा। जमशेदपुर सदर अस्पताल के चिकित्सक डॉक्टर प्रीति पांडे कहते हैं कि भीषण गर्मी में अगर आप एयर कंडीशनर में बैठे रहने के बाद सीधे धूप में जाते हैं तो ब्रेन स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शरीर का तापमान हमेशा सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है और बाहर का तापमान चौवालीस से पैंतालीस डिग्री के पार होता है। ऐसे में शरीर की कूलिंग व्यवस्था ठप हो जाती है और शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री से ऊपर पहुंचने लगता है। इस दौरान सांस लेने के लिए जरूरी स्नायु काम करना बंद कर देता है, रक्त गाढ़ा होने लगता है, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, जिससे ब्रेन तक ब्लड सप्लाई रुक जाती है। सिरदर्द, चक्कर, सर्दी, खांसी, बुखार, उल्टी जैसे परेशानी भी हो सकती है। ऐसी समस्या होने पर तत्काल डॉक्टर से संपर्क करनी चाहिए। टोल फ्री नंबर से आया फोन, हो गई पैंसठ हजार की ठगी।
साइबर अपराधियों ने जमशेदपुर के कदमा में प्रतीक्षा उपेंद्र से पैंसठ हजार रुपए की ठगी कर ली। महिला ने कदमा थाना में लिखित शिकायत दर्ज कराई है। महिला ने बताया कि उसने बिष्टुपुर स्थित एक दुकान से मिक्सर खरीदा था। कुछ दिनों के बाद वो खराब हो गया, जिसे बनवाने के लिए वो एक दुकानदार मोहम्मद मुस्तफ़ा के पास गया, जहां दुकानदार ने कहा कि वो इस कंपनी के कस्टमर केयर के टोल फ्री नंबर पर फोन कर ले। उसके बाद उन्होंने टोल फ्री नंबर पर फोन किया, लेकिन फोन कनेक्ट नहीं हो पाया। अगले दिन टोल फ्री नंबर से फोन आया। फर्जी कस्टमर केयर कर्मचारी ने फोन पर महिला से पूरी जानकारी ली। उसके बाद वो उनका और उनके पति का खाता नंबर भी मांग की। ठग ने कहा कि पहले एक रुपया गूगल पे कर इस काम के लिए रजिस्ट्रेशन कराएं। उसके बाद जब 31 नवंबर 2023 को जब वो एटीएम से रुपया निकालने गई तो उनके खाते में पैसे ही नहीं थे। इसके बाद वो बिष्टुपुर बैंक ऑफ इंडिया में जाकर पूछताछ की तो ठगी के बारे में जानकारी मिली। ठगी से बचने के लिए रखे ये सावधानी। फोन पर कभी भी किसी के साथ ओटीपी शेयर ना करें, किसी भी अज्ञात लिंक को टच कर उसे ऑपरेट ना करें। इस बात को याद रखें कि बैंक की ओर से फोन कर किसी भी प्रकार की कोई जानकारी नहीं मांगी जाती है। अज्ञात फोन नंबर से फोन आने पर उसे ज्यादा बात ना करें। कोई भी कागजात अपडेट करने का फोन आने पर उसे फौरन कट कर दे। अपने मोबाइल पर कोई भी ऐप डाउनलोड ना करें। कोई भी कूपन या कैशबैक के झांसे में ना पड़े। झारखंड की 25 बड़ी खबरों की बुलेटिन में बने रहने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा और अपनों के बीच शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, जोहार।